आज हमायर साथ है जाने माने डॉक्टर आचारे लव भूशन जी बहुत-बहुत स्वागत आपका आज आप हमायर साथ है लव भूशन जी जो हमने सुना है कि मतलब आप कई सालों पेले आप भी इस फेस कई दोर से गुजरे में कई समझ्षाएं आपकी फिर आप धीरे-दी एस्ट्रोलोजर में आए तो आपके जनरी क्या रही है आपकी इसमें जी नमस्कार मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि एस्ट्रोलोजी मैंने क्यों चुनी मैं बात आज से करीब आट-नो सार परानी बात है मैं खोद एक ऐसे फेस में फस गया मेरे बिजनस में पुरी तरह नुकसान लगया और मैं करीब 10 से 15 करोड के लोन में था और मैं करजे में था और जब मैं बहुत बारी डिप्रेशन में था तो मुझे कैंसर भी हो गया और बहुत तरीके की बिमारियां भी मेरे को बिमारियों ने मुझे गेर लिया फिर मेटाटा में मूंबई में एड़मिर था तब ही वहां मुझे कोई एक चौधी से महरा सामना हुआ, मिलना हुआ उन्होंने मेरे बारे में कुछ मुजे बताना शूरू किया उसे पहले मैशरो जी में विश्वास नहीं करता था तो उन्होंने जब वो बता रहे थे तो मैंने देखा कि ये लोग बता तो रहे हैं तो लेकिन खुद उस पर उतना फॉलो नहीं कर रहे हैं लेकिन मुझे उनकी बातें अच्छी लगी और मैंने उन्होंने जो मुझे मेरे बारे में बताया, उन्होंने को मैंने बड़े दिल से करना शुरू किया, जैसी उन रमेडिस को या उपायर को मैं दिल से करना शुरू किया, तो मेरे को इसका इंपूर्मेंट आना शुरू हो फिर मुझे लगा कि साइंस में कुछ है मैंने साइंस को बहुत नजदीक से बहुत पास से पढ़ना शुरू कर दिया मैंने बुक्स क्रिदना शुरू कर दिया और तमाम उन अच्छे चैशलोजरों से मिलना शुरू किया जो इस फिल्ड में जिनको महारत हासिल थी मेरी तो मैंने शुरू जो पास किया तो उनके पास देखा कि भीड लगी हुई है पचास सोड़ोजरों की और एक शुरू जो पांच में इसको देखे बता रहा है यहां सोचल मीडिया पे गया तो सोचल मीडिया में उपाई फ्री में बांटे जा रहे हैं कि आप ये कर लो आप शुरू में अधरी में लूटिया तो मैंने आप यहां सोचा कि सारे उपाई बताना चाहूंगा जिए भारत की धर्ती है यहां रीशियों ने जितना एस्ट्रोजी पर काम इंडिया में भारत में हुआ है कहीं नहीं हुआ है आज भारत के एस्ट्रोजी को पढ़ कर विशुफ भरण के लोग आगे बढ़ रहे हैं पैसों की बात कर रहे हैं और आने वाले कुछ दिनों बाद दीवाली भी है तो लोग चाहते हैं कि हमारे पास भी खूब धन लक्ष्मी आए, खूब हमारा कारोबार बड़े, तो ऐसे क्या उपाई करने चाहिए दिवाली सामने हैं, दिवाली के उपर लोगों को, कि उसका बहुत परभाव पड़े लोगों को? जितने भी उपाई हैं, यह फिर डेटो बड़ से देखे होते हैं, लेकिन मैं कुछ आपको सारजनी कुरूप से ऐसे उपाई भी होते हैं, जो आम जंदा भी कर सकती हैं, जिससे दिवाली के उपर शिरी यंदर घर पे स्तापित किया जाना चाहिए, शिरी यंदर को स्तापित नहीं होना चाहिए मंदिर में नो इन से दू उपर की मूर्थी गर में नहीं होनी चाहिए और मैं बताता हूं कि जब भी आग रक्षमिजी की पूजा करें तो नए नोटों की गडियां पांस दस नए नोटों की गडियां वहां पे पका रखें जितना जैदा धन आप रखे लक्षमी जी की पूजा करेंगे उतना पैसा आपको आने की आपके आपस आने के चांसिस रहेंगे जितने आप पूजा के टाइम पे पैसा नए नोट वहां पे लगए रखा जाए तो आपके बहुत पैसा फैदा आएगा एक Direकर नोट का पिरामिड बना कर आप अपने जैब में रखें या अपने पर्स में रखें तो वह नोट को अकर्षित करता है सो डॉलर का नोट यहां दस यहां बीस पचास जैसा आपके पास पैसा है उसी साथ से डॉलर का नोट आप अपने जेब में रखें तो पैसा आपकी तफ़ा कर्शित होता है मैं आपको बोल रहा हूँ एक रफया भी बोल रहा हूँ एक इसा नोट है जो आर बिय के दौरा ने ची अचाप जाता है इस यह सेंटर गोर्मन्ट try tsbankада और ईक रपे की खड़िया मररकाट में लेने जाओंगे नइं तो एक खड़тории fits तो एक रुपे का नोट मातर एक ऐसा नोट है जिसकी वैल्यू तो इसका मतलब उसमें कुछ तो है ना इस नोट का पीरामिड बनाकर यदि आप अपने पर्स में रखते हैं यह अपने पैसे में रखते हैं तो पैसा आपकी तफ़ाकर्शित होता है दूसरा मैंने यूस डॉल आपस में देने के लिए सिक्स करंसी का यूज करते हैं तो उस डॉलर का नोट आप अपने जैब में रखते हैं तो भी पैसा आपकी तरफाकर्शित होता है जैसे कि कहता है कि इस समय से लेकर दो पैर दो बज़े से लेकर रात को ग्यारा बज़े तक का बड़ा शुब मुह भी तरही जिए जैधी में पड़ी तरहीर की मुहशब्व को जीए खांसी को शुरूर करते हैं तो कहीं नकीहां कि अगयर जाके शामना करता है जिसे positive नक्षत्र और negative नक्षत्र का क्या रहता है बहुत बड़ी कोशन ही किया मैं आपको बताता हूँ मैं नक्षत्र पर ही काम करता हूँ मैं टोटल 27 नक्षत्र होते हैं मैं जिसकी भी date of birth analysis करता हूँ उसको मैं चार्ड देता हूँ कि ये नक्षत्र आपके लिए positive है और ये नक्षत्र आपके लिए negative है 27 नक्षत्र में तीन नक्षत्र ऐसे होते हैं जो उसके लिए what है what का मतलब murder, what का मतलब का तीन दिन महिने में आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होंगे तो मैं उन्हें advice करता हूँ कि इन तीन दिनों में आपको कोई काम नहीं करना है आपको नहीं आतराशनी शूरू करना है और महिने में नो दिन ऐसे हैं जो आपके लिए सरवत्त्र में जो आपके लिए बहुत बढ़ी हैं उनके list देता हूँ और उनको अच्छे संजाता हूँ कि महिने में नो दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं ये तीन आपके लिए बुरे हैं ये तीन आपके लिए कम बुरे हैं और तीन दिन एवरेज हैं और बाकी के दिन आपके लिए रहेंगे आप कर भी सकते और आप कर सकते हो तो मेरा जुज एनलेसिस है वो डीप नकशतन तक है इसमें इंडिवीजियल जो भी मेरे पर चाटर आसी करवाने आता है तो उसको मैं नकशतन लेवल की तक है जान करें रहां देखे वैंगे काहिए साउथ स्ट में और ना मंधा कान चमर्ट में पनीम औरतिय यह कुछ लोगों में इंडिया ब्राइं लगए मि Legi दिली की बात करता हो तो साउथ दिली ले लिजी, जैपुर की बात करता हो साउथ दिली ले लिजी, मेकर से मान जो अपने बैठे हुए साउथ दिली में बैठे हुए है, तो जितने मालविय नगर, आप देखे कि जितने भी साउथ के पार्ट है, वो कभी भी गरीब नहीं है लेकिन South में दो entry होती है, S3 S4, वो ही entry South की सबसे अच्छी है जैसे कई कहते हैं कि साउथ में मेरा मकान है, या Kitchen इस साइड है, वाश्रूम साइड है, रूम इस साइड है तो जोसे आप मकान की इस रूम को यहां से तोड़वा कि चिछन में कर लेकर वेस्ट में करा लें तो क्या बीना कुछ तोड़े मकान में ऐसा कुछ हो सकता है कि वास्तू सहीर हये सब कुछ सहीर हैं यहां पंट भी निए स्टं पंध वड़े कोशन चीर, चूह लिया मेरी जो नरेशन है या जो मेरे है उसमें मैं यह लिखता हूं कि वास्तू अब आपकी जनम तेती से वह बिना किसी तोड़ फोड़ के अब जैसे से इस पर डवलम्मेंट हो रहा है जैसे इस पर काम हो रहा है आपने देखा होगा कि पहले जो उपरेशन थे बहुत बड़े च जो तो हैं लेकिन हम वास्तू करवाएंगे तो यहां पर तोड़ फोड़ होगी यहां फिर गर का नुकसान होगा यहां गर की सुंदरता खराब होगी तो मैं आपको इस चैनल के माद्यम से जन्ता को बताना चाहूंगा कि अब वास्तू बिना किसी तोड़ फोड़ के और अब बिना किसी आपकी अपकी गर की सुंदरता खराब की ही कर जाताूं मैं गर पे उन Sumerution करने जाता हूं मैं अब तक करीबे हेखञान लोगों का वास्तू कर चुका हूं मैं जाता हू और कैसे वास्तू करके आ जाता हूं न कमालूम भी नी चलता कि वास्तू हो गया है तो यह कुछ नहीं टैक्निक आगी है है ऐसे कुछ articles आगी है ऐसी कुछीजे है और जिसमें हमें कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि हमें वास्तु हमें उनकी घर की तोड़ फूर करनी पड़ेगी एक छोटा सा जो टी पे मैंने आप से कोशन किया था जिसके मकान टी पे हैं उसको क्या करना चाहिए कि मतलब जिसको प्राबलम क्रेट नहीं हो जो ब्रांती फैली वी है उससे सॉल्व रहे एक मातर टी ऐसी है जो नोर्थिश की टी होती है वो टी अच्छी होती है इसके लावा बाकि सबी टी अच्छी नहीं होती है यदि किसी का मकान नोर्थिश टी पे है तो उसको करना चाहिए बाकि जो टी है वो अच्छी नहीं होती है लेकिन टी जिदी commercial टी है तो टी कोई भी बुरी नहीं है घरों के लिए उसके लिए अलग-अलग दिशा को देखर अलग-अलग अलग मैडी बताई जाती है कि उसका घर कौन सी दिशा है शुरू होकर टी कितनी आ रही है कि दी किसी का मकान टी की उपर है तो उसको बिल्कुल भी घबराने की जुरूत रही है इसका 100% वास्तुगंदर सुलूशन है और वह भी बिना किसी तोर्फोड करें है और जिसका रिजल्ट आपको 45 जिनों के अंदर अंदर दिखना भी शुरू जाएगा अब टी कैसे बंती है टी कैसे बनती है जब आपका घर बीच में और सामने से एक अरवर यह आ रही है तो उसको बेलो करने के लिए निमालो साउथीष की है तो हम पे कोपर की पति लगेगी यह ब्रास की पति लगेगी उसको बोग किया जाएगा उसस पर पाक हुआ तो मैं यह बोलता हूँ कितने परसेंट आ रहा है यह उसके घर को देख कर ही बता जा सकता है घर से नेगटिविटी दूर करने के लिए क्या उपाय करने चाहिए आत्मे को गर से नेगटिविटी दूर करने के लिए सबसे पहले तो सेंदा नमक मैं बोलता हूँ सेंदा नमक यां फिटिकरी का पोचा गरे पे लगाना चाहिए यदि किसी को ऐसा लगता है कि उसको गरे पे नेगेटिविटी जाद है तो बहार एक गनेशी लगते हैं घर के बार गर के बार ने स्वास्तिक स्वास्तिक भी हमारे मैंने आठ प्रकार के स्वास्तिक त्यार किये हैं वो गर के अनर्जी को त्यार करके उसमें एक उल्टे स्वास्तिक भी होते हैं एक चक्र वाले स्वास्तिक भी होते हैं और उसके लावा गर के बाहर आप गो मुत्र भी continue चिर्क सकते हैं उसके अलावा घर पे आप मोर लगा लिए घर पे मोर पंक लगाई है उससे भी घर की negativity दूर होती है South East में blue रंग या black रंग नहीं होना चाहिए घर की negativity दूर करने के लिए समय समय पर आप रात को 8 बजे के बाद तेज पते के उपर कपूर जला सकते हैं पूरे घर में तेज पते के उपर कपूर जलाने से एकदम से negativity का impact दूर हो जाता है और शाम को 8 बजे के बाद या 7 बजे के बाद किसी भी परकार की जाड़ू घर में नहीं लगानी चाहिए और घर में इदि आप गोबर का कंड़ा होता है उसके उपर इदि कपूर जलाते हैं तो भी अच्छा रहेगा और संड़े की संड़े गायतरी का हवन भी करा रहेते हैं तो भी negativity दूर होती है उन पैरेंट्स के लिए आप क्या बताना चाहेंगे जिनके बच्चे पढ़ने में बड़े कमजूर होते हैं वो चाहते हैं कि मेरा बच्चे क्या करूँ मैं कि जो पढ़ाई में तेज हो और फ्यूचर में जा कि एक नाम करे जी बच्चों की पढ़ाई के लिए भी वास्तूर आश्योलोजी में बहुत अच्छा काम किया गया है जो बच्चे हो सकता है कि वो ऐसे जोन में बैठकर पढ़ाई कर रहे हो या स्टड़ी कर रहे हो जो जो जोन उनका एंटी जोन है यदि वो डेटो बर्स के साफ़ से मैं उनको बताओं तो वो देवता भी बच्चे के लिए सास में लग जाएगा तो मैंने जैसे कि आपको बताएगा आपको पैसा अमीर बनना है उसी परकार से बच्चों के लिए आज लक्षे अमीर बनना नहीं है तो ऐसे ही बच्चों का भी एक जोन होता है यदि बच्चे उस जोन में बैठकर पढ़ते हैं तो डेफिनिली वो उनका पढ़ाई भी ध्यान में लगेगा और कम पढ़ने के बाद भी उनको ज्यादा समझ में आएगा जो नेता बनते हैं उनके के शुरू से ही योग रहता है कि आगी चल कर ये नेता बनेगा या कहीं ना कहीं धिरे धिरे अपने ग्रहों को या फिर अपने जो कहते हैं जो आपने अच्छे काम की हैं उनसे जाकर वो बनते हैं कर्म से देखिए नेम अभी आपने बात बताई अभी अपने शुरू थोड़ा सा बैक पर चलूँगा थोड़ा के चलूँगा हमारी लाइफ में नो ग्राय होते हैं जिसमें से कुछ ग्राय ऐसे हैं जिनका नाम नेम और फेम और आपको पुरसिदी दिलाना है जिसमें सूर्य मंगल और गुरू है सूर्य का काम है आपको नेम और फेम दिलाना मंगल का काम है आपको ताकत देना आपको बहुबली बनाना और आपको दबंग बनाना आपको शिर जैसा बनाना और गुरू का मतलब है आपको नोलेच या फिर ग्यान देना बाकी के जो चार ग्रहे हैं जिसमें चंत्रमा, बुद्ध शुक्र और शनी शनी हमारे करम का कारगर है शनी हमारी जजबंडल करता है और बाकिblind तीन ग्रै हमें पैसा देते हैं ये हमें लग्जरी देते हैं और और आउक केत्तु का काम इतना ही है किसी भी काम को बढ़ाना लेना है ना पैसा लेना है, लेकिन यह जिस भी ग्रैक के साथ में बैठ जाते हैं, तो एक उपर तक यहां तो आदमी को उपर पंचा देते हैं, यहां फिर आदमी को रंग बना देते हैं, तो आपको आपकी कुर्ली में सुर्य मंगल गुरू कैसे हैं, यह आपको देखना बहुत ज़ से होते हैं तो नेता तो बन जाते हैं लेकिन फिर भी लोगों से लेक्सा भाधर हो sold 대해서 यह राजी मन के लिए ग्रूंद पलेखने मलच के और Si Pia riches बागे बढ़ते हैं औरologue sa तो आप चाहते हैं कि आपके अंदर कुछ योग नहीं है और आपको यह योग बनाना है तो आपको इनी ग्रहों को मजबूत करना पड़ेगा अक्सर मैंने देखा है आपको मैंक आपके होरोस चैनल के माधियम से बताना चाहूँगा कि लोग उन ग्रहों के दान करने शुरू कर देते हैं जो ग्रहे आपके कुल्णी में बहुत अच्छे बैठे हुए हैं कुछ ग्रहे ऐसे होते हैं जिनका दान नहीं किया जाता है जिनने मजबूत किया जाता है क्रिप्या दान करते समय से बात का ध्यान रखिए कि कौन सा ग्रहे आपके कुल्णी में कमजोर है या अभी अच्छा नहीं है उसी ग्रहे के दान करने हैं और इधी आपने उस ग्रह बताये उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद